हेलो दोस्तों, Alltrickinfo यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में मोबाइल में Glide Typing Kaise karte hain इसके बारे में बता रहा हूं। दोस्तों, यदि हमें अपने मोबाइल में कुछ भी लिखना होता है तो हम अपने मोबाइल में कीबोर्ड ओपन करते हैं और कीबोर्ड में एक एक की प्रेस करना स्टार्ट करते हैं और जो भी लिखना चाहते हैं वह लिख लेते हैं। परंतु यदि आप अपने मोबाइल कीबोर्ड में एक एक की प्रेस करना नहीं चाहते हैं और typing करने के लिए फिंगर स्लाइडिंग का यूज करना चाहते हैं तो आप Glide Typing का यूज करके कर सकते हैं। Glide Typing में हमें कुछ भी टाइप करने के लिए एक एक की दबाने की ज़रूरत नहीं होती है। Glide Typing में हमें बस अपनी फिंगर को कीबोर्ड में बिना उठाए एक बटन से दूसरी बटन में ले जाना होता है और जो हम टाइप करना चाहते हैं वह टाइप हो जाता है। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कि मोबाइल कीबोर्ड में Glide Typing kaise karte hain. अपने मोबाइल में Glide Typing करने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल में प्ले स्टोर ओपन करें। तो चलिए हम ओपन करते हैं play store. Play store open हो जाने के बाद अब आपको ऊपर एक सर्च बॉक्स दिखाई देगा जिस पे आप क्लिक करें और यहाँ टाइप करें Gboard. इतना टाइप करने के बाद अब आप सर्च बटन पर क्लिक करें जिससे कि सर्च रिजल्ट आपकी स्क्रीन पे शो हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको Gboard एप्लीकेशन दिखाई देगा जिस पे आपको क्लिक करना है जिससे कि यह पूरी तरह से ओपन हो जाएगा। अब आपको इस Gboard एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में डाउनलोड और इंस्टॉल करना है। मैंने इसे पहले से ही डाउनलोड कर रखा हूँ, तो आप यहाँ पे ओपन का बटन देख सकते हैं। तो हम इसे यहाँ से हटा देते हैं। आपको सबसे पहले इसे इंस्टॉल कर लेना है। अब हम अपने मोबाइल में ओपन करते हैं Gboard. तो हम इस Gboard ऐप पर क्लिक करते हैं और इसे ओपन करते हैं। अब यहाँ पर हमें सिलेक्ट इनपुट मेथड पर क्लिक करना है और यहाँ पे Gboard को सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे बोल रहा है ऑल सेट, तो ओके हम करते हैं डन पर क्लिक। अब हमें Glide Typing करनी है तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा Glide Typing, तो आप Glide Typing पर क्लिक करें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सभी के सभी ऑप्शन पहले से ही इनेबल है, तो आपको यह सारे ऑप्शन को इनेबल रखना है। उसके बाद बैक जाना है। अब यहाँ पे आपको टेक्स्ट करेक्शन यह जो दिखाई दे रहा है तो आपको यहाँ पे इसको ऑफ कर देना है। ऑटो करेक्शन जो है यहाँ से डिसेबल कर देना है और यहाँ से बैक चले जाना है। इतना करने के बाद अब आपको यहाँ से इसे काट देना है। अब आपको अपने मोबाइल में व्हाट्सअप या मैसेज ओपन करना है जहाँ आप कीबोर्ड ओपन करके कुछ टाइप कर सकें। तो मैं यहाँ पे मैसेज ओपन करता हूँ। अब यहाँ से मैं कोई भी चैट ओपन करता हूँ और यहाँ पे हम टेक्स्ट मैसेज पर क्लिक करते हैं जिससे कि हमारा कीबोर्ड ओपन हो जाएगा। तो नॉर्मली यदि हम यूज करते हैं कुछ भी टाइप करने के लिए तो इस तरह से हाय कैसे हो और सेंड कर देते हैं। यदि हमें अपने कीबोर्ड में स्लाइड typing करना है तो हमें अपनी उंगली को स्लाइड करना है, उठाना नहीं है। तो चलिए हम टाइप करते हैं स्लाइड करके।
तो अब आप देख सकते हैं मैंने स्लाइड typing के जरिए लिख चुका हूँ। तो चलिए हम और कुछ लिख के यहाँ पे ट्राई करते हैं। हेलो कैसे हो, सेंड, कहाँ पर हो, क्या कर रहे रहे हो, चल भाई घूमने चलते हैं। ओके, सेंड इट. आप इस तरह से अपने मोबाइल में Glide Typing कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा और ज़रूर कुछ ना कुछ नया सीखने को मिला होगा। दोस्तों यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।